हेलो दोस्तों, welcome back to satya classes। आज हमारा टॉपिक है यूपी का, ठीक है। तो उसकी सेकंड क्लास है, इसमें भौगोलिक जो भी आपकी अवस्थाएँ उसके बारे में बताएंगे, चर्चाएं करेंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो इससे पहले कि मैंने पहली वीडियो बनाई थी यूपी स्पेशल फर्स्ट वाली, तो उसको जरूर देख लेना, ठीक है ना, कि उसमें भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद आपको ये वाली देख लेना, ठीक है ना। और हाँ, करंट अफेयर जो है मैं आपको आज भी नहीं डाल पाऊंगा, करंट अफेयर आपका कल आएगा, ठीक है ना। हाँ, लेकिन छूटेगा कोई पॉइंट नहीं, इतना मैं आपसे बोल रहा हूँ, आपके पॉइंट सारे आएंगे करंट अफेयर में, ठीक है ना। तो जो भी नए लोग हैं ना वो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जो वीडियो अगर पसंद आए तो उसे लाइक जरूर कर देना, तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, ठीक है ना। तो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का भारत में जो स्थान है वो आपका कौन सा हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका चौथा स्थान, ठीक है। तो चौथा स्थान है। पहले नंबर पर कौन सा राज्य है? राजस्थान है, ठीक है। राजस्थान के अलावा दूसरे नंबर पर कौन सा है? दूसरे पे आपका हो जाएगा मध्य प्रदेश हो जाएगा और तीसरे पे हो जाएगा महाराष्ट्र, ठीक है। कौन सा हो जाएगा? महाराष्ट्र हो जाएगा। और उसके बाद कौन सा हो जाएगा? उसके बाद आपका यूपी हो जाएगा। तो उत्तर प्रदेश जो है चौथे नंबर पर आता है आपका, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश कौन से कटिबंध में स्थित है? पहला उष्ण, उपोष्ण, शीतोष्ण या शीत। तो उत्तर प्रदेश जो है ये आपका लगभग किस कटिबंध में है? तो ये आपका पड़ेगा उपोष्ण कटिबंध में पड़ेगा। उपोष्ण मतलब जिसमें उष्ण और आपका शीत दोनों को मिला के कहा जाएगा उपोष्ण। जैसे बोला जाए कि ये पृथ्वी है, ठीक है ना, बीच में जो आपकी भूमध्य रेखा है जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, यहाँ से लेके लगभग आपका साढ़े तेईस डिग्री उत्तर और दक्षिण दोनों साइड में ये कटिबंध आपका उष्ण कटिबंध हो जाएगा, यानी गर्म रहेगा। इसके ऊपर जाने पर लगभग आपका कितने पड़ेगा? 45 डिग्री। तो 45 डिग्री का जो ये पड़ता है इसे बोलते हैं उपोष्ण कटिबंध, यानी साढ़े तेईस से लेके 45 डिग्री अक्षांशों के बीच में दोनों गोलार्धों में पड़ेगा कौन सा? उपोष्ण। इससे ऊपर लगभग आपका साढ़े छियासठ डिग्री, यानी 45 डिग्री से लेके साढ़े छियासठ डिग्री में कौन सा पड़ेगा? उसमें पड़ेगा शीतोष्ण कटिबंध, ठीक है। यहाँ सर्दी सी रहती है, या गर्मी आपकी पड़ती नहीं है। शीतोष्ण कटिबंध हो जाता है आपका 45 डिग्री से साढ़े छियासठ डिग्री दोनों गोलार्धों में हो जाएगा, उत्तरी और दक्षिणी दोनों में, ठीक है ना। ये मेन आपकी है इक्वेटर है, यानी भूमध्य रेखा है, इसके ऊपर जाने पर और दक्षिण जाने पर। और जो लास्ट में आपका साढ़े छियासठ से नब्बे डिग्री के बीच में जो बनेगा ना वो होता है आपका शीत कटिबंध होता है। तो उत्तर प्रदेश देखा जाएगा तो उत्तर प्रदेश कर्क रेखा के ऊपर है, तो उत्तर प्रदेश कौन से कटिबंध में आ जाएगा आपका? ये आ जाएगा आपका उपोष्ण कटिबंध में। लेकिन ध्यान रखना, अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश की जलवायु कैसी है, तो जलवायु जो रहेगी ना वो आपकी रहेगी उष्ण कटिबंधनीय। ध्यान रखना, जलवायु जो है वो उष्ण कटिबंधनीय मानसूनी जलवायु है उत्तर प्रदेश की, लेकिन कटिबंध किस में स्थित है तो हो जाएगा आपका उपोष्ण में। ये दोनों ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत डाउट वाले क्वेश्चन होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है ना। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? तो इसमें पहला 2.4 परसेंट लगभग आपका क्या नाम है 16 परसेंट है, ठीक है। उसके अलावा सात दशमलव तैंतीस परसेंट या चौथा हो जाएगा नौ दशमलव इक्कीस परसेंट। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा। तो seven point three three percent जो है ये भारत के क्षेत्रफल का कुल मिला के उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल पड़ेगा और ये कौन से स्थान पर पड़ेगा आपका? चौथे स्थान पर पड़ेगा, ठीक है, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से उत्तर प्रदेश से संबंधित कौन सा कथन गलत है? तो पहला है पूरब से पश्चिम तक उत्तर प्रदेश की लंबाई 650 किलोमीटर है, बिल्कुल सही है, 650 किलोमीटर ही है। उत्तर प्रदेश से मतलब उत्तर से पश्चिम लिखा है ना, उत्तर से दक्षिण, ये दक्षिण हो जाएगा, सॉरी, ठीक है। दक्षिण की चौड़ाई 240 किलोमीटर बिल्कुल है, यहाँ से यहाँ तक आपकी 240 है और इस तरीके से आपकी 650 है। उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। चौथा क्वेश्चन हो जाएगा, उत्तर प्रदेश का अक्षांशीय देशांतरी विस्तार लगभग सात डिग्री में है, तो ये भी आपका पॉइंट बिल्कुल सही हो जाएगा। इसका मतलब ये है कि इसमें कोई भी गलत नहीं है, ठीक है ना। तो उत्तर प्रदेश का अक्षांशीय देशांतरी विस्तार जो लगभग आपका सात डिग्री में है और भारत का अगर अक्षांशीय देशांतरी विस्तार पूछा जाए तो कितने में हो जाएगा आपका? पंद्रह डिग्री में हो जाएगा। तो भारत का टोटल मिला के पंद्रह डिग्री में, उत्तर प्रदेश का कितना डिग्री में? सात डिग्री में, ठीक है ना। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। यानी यहाँ पर देखा जाए तो अक्षांशीय विस्तार कहाँ से कहाँ तक है, तो उत्तर प्रदेश का अक्षांशीय विस्तार लगभग आपका तीस डिग्री बावन मिनट से लेके, यानी तीस डिग्री बावन मिनट अक्षांश से लेके और लगभग आपका इकतीस डिग्री अट्ठाईस मिनट उत्तरी अक्षांश तक है। और अगर देशांतरी विस्तार देखा जाए तो ये लगभग पड़ेगा आपका सतहत्तर डिग्री, ठीक है, पाँच मिनट से लेके लगभग आपका चौरासी डिग्री है अड़तीस मिनट, तो ये पड़ेगा आपका देशांतर। तो लगभग आपका सात यहाँ से भी पड़ जाएगा, लगभग सात यहाँ से ही पड़ जाएगा, तो टोटल मिलाकर कितना हो जाएगा? सात हो जाएगा। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। पांचवा क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला हरियाणा, हिमाचल और उत्तराखंड की सीमा से लगा हुआ है? तो मेरठ, पीलीभीत, सहारनपुर, बागपत। तो अगर यहाँ पर देखा जाए तो सही आंसर होगा आपका सहारनपुर। तो सहारनपुर जो जिला है ना, ये हरियाणा से भी लगा हुआ है, हिमाचल प्रदेश से भी लगा हुआ है और उत्तराखंड से भी लगा हुआ है, ठीक है। कौन सा? सहारनपुर। और ध्यान रखना कि उत्तर प्रदेश की सबसे कम जो सीमा लगी हुई है ना, वो हिमाचल प्रदेश के साथ ही लगी हुई है। तो हिमाचल प्रदेश भी उत्तर प्रदेश की सीमा से लगा हुआ है, ठीक है ना। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। चलो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। छठवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जिला लखनऊ की सीमा को स्पर्श नहीं करता? अगर देखो ये क्वेश्चन अब आपके पूछ लिए जाते हैं, ठीक है, कौन सा जिला कानपुर की सीमा को स्पर्श नहीं करता, तो कभी भी ऐसा नहीं आएगा कि आपके उसी के आसपास के जिले पूछे जाएंगे। अगर लखनऊ के आसपास के तीन जिले होंगे, बाकी एक जिला या तो उत्तर प्रदेश का पूर्वी जिला होगा या पश्चिमी होगा या उत्तरी होगा, दक्षिणी होगा, लेकिन इसके आसपास का नहीं होगा। तो ध्यान रखना, इसके आधार पर क्वेश्चन का आंसर दो। पहला उन्नाव है, दूसरा हरदोई है, तीसरा बाराबंकी है, चौथा लखीमपुर खीरी है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लखीमपुर खीरी के। लखीमपुर खीरी जो है ना, ये आपका नेपाल की सीमा से लगा हुआ है, तो लखनऊ से इसका कोई लेना देना होगा नहीं। और ये बिल्कुल आपका पीलीभीत जो है ना, उसके पास लगा हुआ है, ठीक है, पीलीभीत बरेली वगैरह जो है इसके पास है आपका लखीमपुर खीरी। तो लखनऊ से कोई लेना देना नहीं है। तो ध्यान रखना, हमेशा अगर इस टाइप का क्वेश्चन पूछा था कि इनमें से कौन सा जिला इस जिले की सीमा से नहीं लगा हुआ है, तो हमेशा एक जिला ऐसा होगा जो बिल्कुल आपका लास्ट ही होगा, या तो पूर्वी होगा या पश्चिमी होगा, उत्तरी होगा या दक्षिणी होगा, ठीक है ना। ये पॉइंट आप ध्यान रखना। चलो अगले क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम वर्षा होती है? पहला झांसी है, दूसरा एटा है, तीसरा मथुरा, चौथा जालौन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका मथुरा। तो मथुरा में सबसे कम बारिश होती है, लगभग आपकी बारिश मथुरा में जो होती है ना, वो लगभग आपकी होती है सत्तर सेंटीमीटर के आसपास होती है, ठीक है, मथुरा में। और मथुरा आपका पश्चिमी यूपी में पड़ जाता है, तो पश्चिमी यूपी में वैसे भी आपकी बारिश कम होती है, ठीक है ना, बुंदेलखंड क्षेत्र पश्चिमी यूपी में लगभग आपका। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। और अगर ये पूछा है सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है, तो सबसे अधिक जो वर्षा होती है ना, ये होती है यूपी के गोरखपुर में, ठीक है। तो गोरखपुर में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है उत्तर प्रदेश में, ठीक है ना। अगला पॉइंट देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश का औसत तापांतर कितना है? तो औसत तापांतर यूपी का चौदह डिग्री सेल्सियस, सोलह डिग्री सेल्सियस, बारह डिग्री सेल्सियस, पंद्रह डिग्री सेल्सियस। तो उत्तर प्रदेश का औसत जो तापांतर है ना वार्षिक, वो कितना है? वो बारह डिग्री सेल्सियस है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। कितना है? बारह डिग्री सेल्सियस है, ठीक है ना। और अगर भारत का पूछा जाए तो भारत, सॉरी पृथ्वी का पूछा जाए तो पृथ्वी का आपका पंद्रह डिग्री सेल्सियस रहेगा औसत तापमान, ठीक है ना। चलो अगला पॉइंट देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा, मई जून के महीने में उत्तर प्रदेश में चलने वाली गर्म और शुष्क पवन को क्या कहा जाता है? पछुआ, पूर्वा, लू या वैसाखी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका लू कहा जाता है। तो लू एक आपकी गर्म हवा है जो आपकी शुष्क भी है, और ये आपके लगभग राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, उत्तरी आपका लगभग आपका दक्षिण उत्तरी आप सॉरी पश्चिम उत्तरी आपका उसका क्या नाम मध्य प्रदेश, गुजरात, तो इन राज्यों में जो हवा चलती है ना, गर्म हवा चलती है मई जून के महीने में, वो क्या है आपकी लू है, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक वर्षा होती है? तो मैंने अभी बताया था वाराणसी, गोरखपुर, श्रावस्ती या सहारनपुर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? गोरखपुर। तो गोरखपुर में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है, पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में सबसे अधिक वर्षा होती है? क्षेत्र पूछा गया, वो जिला था, अब ये क्षेत्र। तो इसमें देखना भाबर क्षेत्र, तराई क्षेत्र, बुंदेलखंड या खादर। तो इसका सही आंसर आपका क्या होगा? तराई क्षेत्र। तो तराई क्षेत्र जो हिमालय की तलहटी का जो क्षेत्र पड़ता है, उस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा वर्षा होती है उत्तर प्रदेश में। और जैसे हम जो हिमालय की जो तलहटी है ना, पहले हिमालय पड़ेगा, हिमालय के बाद शिवालिक पड़ेगा, शिवालिक के बाद फिर आपका एक प्रदेश है खादर प्रदेश, फिर तराई प्रदेश है। तो जैसे जैसे हम दक्षिण की ओर आते जाएंगे और पश्चिम की ओर जाते जाएंगे, वैसे वैसे वर्षा की मात्रा क्या होती जाएगी, कम होती चली जाएगी, ठीक है ना, यूपी की बात करें तो। अगला पॉइंट देखते हैं, उत्तर प्रदेश के किस जिले का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो पहला सोनभद्र, दूसरा लखीमपुर खीरी, तीसरा वाराणसी, चौथा शामली। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका लखीमपुर खीरी। तो सॉरी सबसे अधिक जो है किसका है, लखीमपुर खीरी का है, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला कर्क रेखा के सबसे नज़दीक पड़ेगा? तो पहला ललितपुर है, दूसरा सोनभद्र है, तीसरा चित्रकूट है, चौथा इटावा है। तो इसका सही आंसर आपका क्या होगा? सही आंसर इसका हो जाएगा आपका सोनभद्र। तो सोनभद्र जो है उत्तर प्रदेश का सबसे दक्षिणी जिला है जो कर्क रेखा के सबसे नज़दीक भी पड़ता है, ठीक है ना। और सोनभद्र जो है, यहाँ से सोन नदी भी निकलती है। और सोनभद्र में एक पहाड़ियाँ हैं, सोनाकर की पहाड़ी। कौन सी है? सोनाकर। और एक पहाड़ियाँ हैं कैमूर की पहाड़ी। तो कैमूर की पहाड़ी और सोनाकर की पहाड़ियाँ कहाँ पड़ती हैं आपकी? ये पड़ती हैं सोनभद्र में, ठीक है, ध्यान रखना। कोयला भी कहाँ निकाला जाता है आपका? सोनभद्र में। और सबसे अधिक तापीय ऊर्जा का जो निर्माण होता है ना, वो भी आपका कहाँ होता है? वो भी आपका सोनभद्र में होता है। और सोनभद्र में आपका ध्यान रखना एक ताप संयंत्र है, सॉरी क्या नाम है उसका, चलो छोड़ो, ध्यान नहीं आ रहा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौदहवां क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का निम्न में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा जिला कौन सा है? तो हमीरपुर, बांदा, हापुड़ या वाराणसी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका हापुड़। तो हापुड़ जो है गाजियाबाद से, सॉरी हाँ हापुड़ है जो गाजियाबाद के पास है, ये सबसे छोटा जिला है, ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है ना। अगला पॉइंट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है, उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? तो गाजीपुर, बलिया, बागपत या महाराजगंज। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बलिया। तो सबसे पूर्वी जो जिला है यूपी का कौन सा है? बलिया है। सबसे पश्चिमी जो है वो कौन सा है आपका? शामली है। सबसे उत्तरी जिला कौन सा है आपका? ये हो जाएगा सहारनपुर, ठीक है, सहारनपुर। और सबसे दक्षिणी जो जिला है ना, ये हो जाएगा आपका सोनभद्र। तो सोनभद्र सबसे दक्षिणी जिला है यूपी का, उत्तरी सहारनपुर है, पूर्वी बलिया है और पश्चिमी आपका शामली हो जाएगा। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, उत्तर प्रदेश का कौन सा क्षेत्र सबसे पुरानी चट्टानों से बना हुआ है? तो बुंदेलखंड, रुहेलखंड, सारण या बघेलखंड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका बुंदेलखंड। तो बुंदेलखंड में आपकी जो है सबसे पुरानी निश चट्टानें पाई जाती हैं, जो सबसे पुरानी चट्टानें मानी जाती हैं, ठीक है ना। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश और बिहार, उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच कौन सी नदी सीमा बनाती है? गंगा है, घाघरा है, गंडक या सोन है। तो इसका सही आंसर क्या होगा आपका? गंडक नदी होगा। और गंडक नदी को सदानीरा भी कहा जाता है, ठीक है, क्या कहा जाता है? सदानीरा नदी भी कहा जाता है। और इसमें एक सालिग्रामी नाम के पत्थर भी पाए जाते हैं जो विष्णु के निर्जीव अवतार माने जाते हैं। कौन से? सालिग्रामी। तो ये भी पूछा जाता है कि भारत की कौन सी नदी है जिसमें सालिग्रामी नाम के पत्थर पाए जाते हैं, तो किसमें पाए जाते हैं आपके? गंडक नदी में पाए जाते हैं, ठीक है ना। तो वैदिक काल में से सदानीरा के नाम से जाना जाता था, जो उत्तर प्रदेश की कौन सी सीमा बनाई गई आपकी? पूर्वी सीमा, यानी आपकी उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच में। चलो ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर प्रदेश और हरियाणा के बीच कौन सी नदी सीमा बनाती है? गंगा, रामगंगा, यमुना या गोमती। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका यमुना। तो यमुना नदी जो है ये हरियाणा और उत्तर प्रदेश के बीच में सीमा बनाती है और ये नदी जो है चापाकार आकृति में बहती है, कुछ इस तरीके से बहती है। तो ये कैसी आकृति है आपकी? चापाकार। तो ये क्वेश्चन आता है कि भारत की कौन सी नदी चापाकार आकृति में बहती है, कौन सी हो जाएगी आपकी? यमुना हो जाएगी, ठीक है। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। चलो, और यमुना की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो उसका नाम हो जाएगा आपका, ये क्या नाम है, हिमाचल से आती है, ठीक है, हिमाचल से आती है, इसका नाम है टॉन्स नदी। तो टॉन्स नदी जो ये हिमाचल से आने वाली नदी है, जो यमुना की सबसे प्रमुख सहायक नदी है, पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा पॉइंट है, उत्तर प्रदेश में बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसून, जो आने वाले मानसून को क्या कहा जाता है? तो पूर्वा, चौमासा, महावट या काल वैसाखी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका पूर्वा कहा जाता है। तो पूर्वा जो मतलब बंगाल की खाड़ी से जो मानसूनी हवाएं आती हैं उन्हें क्या बोला जाएगा? पूर्वा कहा जाएगा। चौमासा जो है ये भारत में चार महीने का जो आपका मानसून का सीजन जो होता है उसे बोलते हैं चौमासा। और महावट जो शब्द है ना, ये शब्द आपका पश्चिम विक्षोभ से संबंधित है, यानी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस से। और महावट या मावट जो बोला जाता है ये राजस्थान में बोला जाता है। सर्दियों के समय जो वर्षा होती है पश्चिम विक्षोभ से उसे बोला जाता है, ठीक है, जो गेहूं की खेती के लिए काफ़ी अधिक महत्वपूर्ण है। और काल वैसाखी नाम की जो ये पवनें चलती हैं या फिर इसे बोलते हैं बवंडर जो आते हैं ना आदि टाइप में, तो ये आपके पश्चिम बंगाल में आते हैं। तो पश्चिम बंगाल में मार्च अप्रैल के महीने में होने वाली जो वर्षा होती है उसे काल बैसाखी बोलते हैं। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और जब आई गई है तो दो तीन पॉइंट और बता दे रहा हूँ। अगर आपको पूछा जाए कि आम्र वर्षा भारत में कहाँ होती है, तो आम्र वर्षा केरल और कर्नाटक दोनों राज्यों में होती है। अगर ये पूछा जाए, ये बताओ मुझे चेरी ब्लॉसम नाम की वर्षा कहाँ होती है, तो चेरी ब्लॉसम नाम की वर्षा कहाँ होती है, ये आपकी कर्नाटक में होती है। किसकी खेती के लिए इंपॉर्टेंट होती है? आपकी कॉफ़ी की खेती के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हो, लास्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से उत्तर प्रदेश से संबंधित कौन सा कथन गलत है? तो उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक वर्षा अगस्त के महीने में होती है, बिल्कुल सही है, ठीक है, सबसे अधिक वर्षा अगस्त के महीने में ही होती है। दूसरा, उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक सर्दी जनवरी के महीने में पड़ती है, बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश का आकार त्रिभुजाकार है, त्रिभुजाकार नहीं है, ध्यान रखना, लंबवत है। तो अब पूछा जाए तो लंबवत, तो लंबवत आकार हो जाएगा उत्तर प्रदेश का। त्रिभुजाकार जो आकृति है ना, ये भारत की आकृति है, ठीक है, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। तो उसमें तीसरा ही गलत है। चौथा क्या था कि उत्तर प्रदेश प्राचीनतम गोंडवाना लैंड का हिस्सा है, बिल्कुल सही है, क्योंकि गोंडवाना लैंड का भारत खुद हिस्सा है। तो उत्तर प्रदेश के जो दक्षिणी भाग बने हुए हैं ना, वो गोंडवाना लैंड के ही बने हुए हैं। यानी प्राचीन काल में पेंजिया काल में बताया जाता है कि जो पेंजिया महाद्वीप बोला जाता था ना, उस समय दो महाद्वीप थे, ठीक है। तो दो में एक उत्तरी वाले को बोला जाता था अंगारा लैंड, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, अंगारा लैंड। और दक्षिण में जो था इसे बोला जाता था गोंडवाना लैंड, ठीक है, गोंडवाना लैंड। तो दक्षिण में गोंडवाना लैंड में आपका भारत भी आ जाएगा, है ना, इसी में अफ्रीका महाद्वीप पूरा आ जाएगा, इसी में ऑस्ट्रेलिया भी आ जाएगा, इसमें आपका दक्षिणी अमेरिका भी आ जाएगा, ठीक है ना। और अंगारा लैंड के जो हिस्से हैं ना, इसमें उत्तरी अमेरिका जैसे कनाडा है, अमेरिका है, यूरोप महाद्वीप हो जाएगा, रूस है, चीन है, मध्य एशिया के देश हैं, जापान है, ठीक है ना, और ये सभी आपके अंगारा लैंड के हिस्से हो जाएंगे। तो इस तरीके से आपका इसका आंसर होगा आपका तीसरा, यानी त्रिभुजाकार नहीं है, कैसा है आपका लंबवत है। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, और मिलते हैं कल अगली वीडियो में। आज मैं थोड़ा लेट हो गया था, ठीक है, तो ये वीडियो मैं है अभी अपलोड करूँगा। लगभग टाइम कितना हो रहा है अभी, लगभग साढ़े दस बज रहे हैं, ठीक है ना। तो अगली वीडियो टाइम से आ जाएगी कल आठ आठ या नौ बजे के बीच में, ठीक है ना। और कल ही मैं आपकी करंट की वीडियो भी डाल दूँगा, ठीक है। ओके, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।